फ्रीजर में रखिए सारे मोबाइल, फिर देखिए कमाल। तो आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह हम लेकर के आए हैं नए नए कुछ टिप्स ऐसे जिससे कि हम अपने मुश्किल से मुश्किल काम को आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए फिर पहली टिप्स हम आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं। जैसे कि हम पूड़ियाँ बनाते हैं, पूड़ियाँ बनाने के बाद में तेल जब इकट्ठा हो जाता है, ज़्यादा दिन का हो जाता है, तो ये बहुत ही गंदा लगने लगता है, फिर इसमें बनाने का मन नहीं करता। तो इसको हम चलिए किस तरह से क्या करें कि हमारा ये तेल एकदम बिल्कुल साफ़ हो जाए। तो एक छन्नी ले लीजिए, कोई भी छन्नी, और फिर कॉटन ले लीजिए। इसकी एक पतली सी लेयर बना करके छन्नी में फैला दीजिए। अब इससे आप लोग सोच रहे होंगे इससे कैसे होगा, तो आप लोग देखते रहिए, इससे भी आपका तेल एकदम बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। जैसे कि हमारा ताज़ा तेल है उस तरह से हो जाएगा, चाहे जितनी भी गंदगी होगी सारी तेल से निकल जाएगी। तो इस तरह से फैलाने के बाद में अब आप खुद ही देख सकते हैं कि हमारा तेल कितना गंदा लगता है, दिखने में ही लग रहा है। इसमें बहुत सारा कचरा भी है, जैसे पकौड़ियाँ बनाते हैं या पूड़ी बनाते हैं तो इसमें जो आटे का होता है तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा डालते जाइए और उसके बाद में ये अपने आप ही छनते चला जाएगा और जितनी भी गंदगी होगी वो कॉटन के ऊपर रुकती चली जाएगी। इस तरह से आप अपने तेल को अच्छे से क्लीन कर सकते, मतलब साफ़ कर सकते हैं और फिर से इसमें आप पूड़ियाँ पर, पूड़ी पराठा बना सकते हैं। आपका तेल एकदम साफ़ हो जाएगा। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से तेल हमारा छन रहा है और साफ़ सुथरा बिल्कुल हो जा रहा है। इसी तरह हम पूरा तेल को छान लिए हैं। तो देखिए कितना सारा इसमें हम जैसे कि बेसन के टुकड़े हो जाते हैं छोटे-छोटे, वो सारे निकल गए हैं। आप डब्बे को साफ़ करके आप उसी डब्बे में ये तेल भर लेंगे, आपका तेल एकदम साफ़ सुथरा हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप्स है, लेकिन आप लोगों के बहुत काम आने वाली, क्योंकि बहुत गंदा जब हो जाता है तेल तो यही होता है कि इसको अब हम हटा दें या तो इसको फिर फेंक देते हैं, किसी काम में नहीं लेते हैं। तो इस तरह से छान लेंगे तो हमारा तेल बिल्कुल जितना भी ऑयल की गंदगी होगी वो सारी उस कॉटन में रह जाएगी। तो देख सकते हैं बर्तन से मैंने डब्बे में ट्रांसफ़र किया है और हमारे बर्तन में बिल्कुल भी कोई भी गंदगी नहीं रह गई है। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। तो क्या होता है, जैसे कि ये हमारे बच्चों के सॉक्स होते हैं, ये रबड़ ढीली हो जाती है, उसके लिए हम क्या करें, किस तरह से, मतलब यही होता है कि जब रबड़ ढीली होती है तो इनको पहनाने में और सर्दियों में जितने हों उतने ही कम होते हैं, क्योंकि बच्चों के पास चाहे जितने सॉक्स हों लेकिन फिर भी वो सर्दियों में गीले कर लेते हैं या कुछ भी। तो देखिए ये कैसा फैला फैला रहता है। तो इसको हम क्या करेंगे, एक रबड़ बैंड ले लीजिए। रबड़ बैंड जो मोटी वाली होती है वही लीजिए, पतली वाली बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो वो कटने लगती है। तो इस तरह से यहाँ पे हम ऊपर में फंसा देंगे, इससे हमारा मोजा एकदम एक जगह टिका रहेगा, हमारा सॉक्स भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अगली हमारी टिप्स क्या है कि जैसे कि fridge को हम कैसे पता लगाएं कि हमारा fridge ख़राब होने वाला है और fridge हमारा किस तरह से पता चले कि अब हमारा fridge ख़राब होने वाला है। तो इसको पता करने के लिए कोई भी मोबाइल ले लीजिए, उसकी टॉर्च जला करके रख दीजिए। अगर रबड़ से इसमें लाइट आ रही है तो आप समझ जाइए कि आपकी रबड़ जो है ख़राब होने वाली है। अगर नहीं आ रही है लाइट तो आपकी रबड़ नहीं ख़राब है। अगर ख़राब होगी तो इसको चेंज कर दीजिए ताकि आपका नुकसान ना होने पाए। तो अगली टिप्स हमारी क्या है कि ग्रेटर को पहनाइए मोजा। तो इस तरह से एक ग्रेटर ले, ग्रेटर में एक मोजा ले लीजिए, जो भी आपके पास ख़राब पड़ा हो वही ले लीजिए। और उसके बाद में आप का क्या करिए, इस तरह से इसको पहनाने के बाद में ये बहुत ही अच्छे से हमारा काम करेगा क्लीनिंग का। तो आप लोग देखते रहिए, इस तरह से हम इसको फैला दिए, पहना दिए हैं। अब चलिए इसकी हम कहाँ पे यूज करेंगे। जैसे क्या होता है, fridge की रबड़ होती है, बाहर से अंदर से तो साफ़ कर लेते हैं, लेकिन इसकी रबड़ जो होती है इसको साफ़ करने में बहुत ही दिक्कत होती है। तो इस तरह से ग्रेटर का जो ऊपर वाला हिस्सा है, जो पतला सा, उसी के सहारे हम इसको साफ़ कर देंगे। तो इस तरह से हमारी रबड़ एकदम क्लीन हो जाएगी और जितनी भी गंदगी होगी वो सारी गंदगी निकल जाएगी। तो ऊपर में भी बहुत गंदगी हो जाती है, तो इसको इस तरह से हम क्लीन करेंगे। हल्का सा मोजे को गीला कर लीजिए और गीला करने के बाद में आप रबड़ को अच्छे से पोंछ दीजिए। इस तरह से करेंगे तो आपकी रबड़ भी साफ़ सुथरी रहेगी, अगर गंदी नहीं होगी तो आपकी रबड़ जल्दी ख़राब नहीं होगी। देखिए कितनी गंदगी इसमें निकल गई है। तो चलिए अगला क्या है, उसी में, उसी जो हमने ग्रेटर में मोजा डाला है उसी से क्या होता है कि गैस तो हम बर्नर को साफ़ कर लेते हैं, लेकिन अंदर की सफाई हम नहीं कर पाते हैं। तो वो उसमें छोटी जगह होती है, उस जगह पे हमें साफ़ करने में बड़ी ही दिक्कत होती है। तो इस तरह से ग्रेटर का जो नीचे का पार्ट होता है उसी से इस तरह से हम मोजे मोजे के सहारे से इस तरह घुमाते जाएंगे और हमारा ये गैस जो है बड़े अच्छे से साफ़ हो जाती है और जो भी गंदगी फंसी होगी वो अच्छे से क्लीन हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप्स है, लेकिन आप लोगों के बहुत ही हेल्पफुल है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना कि हाँ ये हमारी टिप्स आप लोगों को कैसी लगी। तो इस तरह से दोनों बर्नर को हम अच्छे से क्लीन कर लेंगे। इसे जितनी भी गंदगी होगी वो साफ़ हो जाएगी। इसी तरह बीच बीच में करते रहेंगे तो हमारी गैस गंदी नहीं होगी और बहुत अच्छे से जलेगी। उम्मीद करती हूँ ये भी टिप्स आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। तो चलिए अगली टिप्स हमारी क्या होती है, जैसे कि इस तरह की दवाइयों को लेकर के है। जो दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनमें इतना बारीक लिखा होता है कि जैसे किसी की नज़र कमज़ोर है और छोटा-छोटा पढ़ने में सभी को प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए हम क्या करें, अगर ये एक्सपायर हो जाएगी, अगर कहीं दवाई गलती से ले लिए तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक मोबाइल फ़ोन ले लीजिए और उसमें इसका फ़ोटो खींच लीजिए। इस तरह से फ़ोटो खींच लेंगे और उसके बाद में आप सोच रहे होंगे मोबाइल में फ़ोटो खींचने से क्या होगा, तो आप लोग ज़रूर एक बार इसको ट्राई करना। जैसे बहुत बारीक होता है, नहीं दिखता है, तो उसके लिए हमें बहुत ही समस्याओं का सामना करना पड़ पड़ जाता है। तो इस तरह से आप क्या करेंगे, इसको जूम करके हम इसके छोटे-छोटे जो अक्षर हैं वो भी आप पढ़ सकते हैं आसानी से, बिना चश्मे के सहारे से आप इसको पढ़ सकते हैं। जूम कर लेंगे, कोई भी जो भी लिखा होगा, एक्सपायरी डेट है या कुछ भी है, तो आप इसको बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। तो इस है ना कमाल की टिप्स, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और अपनों के साथ शेयर करना ताकि इसका लाभ हर कोई ले सके। तो उम्मीद करती हूँ ये हमारी टिप्स आप लोगों के बहुत काम आने वाली है। तो इसी तरह से आप कोई भी दवाई हो जिसको आप नहीं समझ में आ रहा है, नहीं पढ़ पा रहे हैं, उसको इस तरह फ़ोटो खींचने के बाद में इस तरह से जूम करके आप इसके एक्सपायरी डेट को पता कर सकते हैं और आपकी समझ में आ जाएगा। उम्मीद करती हूँ आज की टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और मैंने लगाए हैं इस बार, देखिए छोटे छोटे पेड़ लगा दिए हैं। और आप भी इसी तरह से फूलों को अपने लगाइए और अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो देखिए कितने सुंदर इस समय सर्दियों में फूल आ जाते हैं तो मन करता है कि ढेर सारे लगा के हम तैयार कर दें। तो देख सकते हैं कितने सारे फूल मैंने लगाए हैं। फिर मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह।